में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Epival Tablet मिर्गी रोधी दवाओं के समूह से संबंधित है। इसका उपयोग मिर्गी और द्विध्रुवी विकार जैसी स्थितियों के इलाज के लिए किया जाता है। यह अत्यधिक मिजाज और असामान्य मस्तिष्क संकेतों को रोककर काम करता है जो दौरे को ट्रिगर करते हैं, फिर बैठता है। यह माइग्रेन की रोकथाम में भी मदद करता है। Epival Tablet अकेले या अन्य दवाओं के साथ कॉम्बिनेशन में इस्तेमाल किया जा सकता है। इसे भोजन के साथ या बिना लिया जा सकता है। आपका डॉक्टर आपके लिए सही खुराक तय करेगा। यह तब तक धीरे धीरे बढ़ सकता है जब तक आपकी स्थिति स्थिर न हो जाए। इस दवा को काम करने में कई सप्ताह लग सकते हैं, लेकिन लाभ पाने के लिए इसे नियमित रूप से लेना महत्वपूर्ण है। जब तक आपका डॉक्टर आपको सलाह न दे तब तक इसे लेना बंद न करें, भले ही आप ठीक महसूस करें। आपको अधिक दौरे पड़ सकते हैं या आपका द्विध्रुवी विकार खराब हो सकता है। इस दवा के कुछ सामान्य Side effects में सिरदर्द, जी मिचलाना, चक्कर आना, नींद न आना, कब्ज, डायरिया, दोहरी दृष्टि और कई अन्य लोगों के बीच वजन बढ़ना शामिल हैं। अधिकांश दुष्प्रभाव दूर हो जाते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या दूर नहीं होते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। इन प्रभावों को रोकने या कम करने के तरीके हो सकते हैं। लंबे समय तक इलाज से आपकी हड्डियों में कमजोरी, ऑस्टियोपोरोसिस हो सकती है, जिससे आपकी हड्डी टूटने का खतरा बढ़ जाता है। इस दवा को लेने से पहले अपने डॉक्टर को बताएं कि क्या आपको किडनी या लीवर की समस्या, मेनिंजाइटिस या डिप्रेशन या आत्महत्या के विचार हैं। अपनी स्वास्थ्य सेवा टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में भी बताएं जिनका आप उपयोग कर रहे हैं, क्योंकि कुछ गर्भनिरोधक गोलियों सहित इस दवा को प्रभावित या प्रभावित कर सकती हैं। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो खुराक को समायोजित किया जा सकता है। यदि यह दवा आपको नींद या चक्कर आती है तो आपको ड्राइविंग या साइकिल चलाने से बचना चाहिए। आप इस दवा के प्रति कैसी प्रतिक्रिया दे रहे हैं, इसकी जांच के लिए आपको बार बार रक्त परीक्षण की आवश्यकता हो सकती है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।